हमारा ये जो शरीर है ये कभी भी कुछ भी खा लेने के लिए नहीं है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि जब जठर में अगनी सबसे ज़्यादा तीवर हो उसी समय भोजन करें तो आपका खाया हुआ एक-एक अन्न का हिस्सा पाचन में जाएगा और रस में बदलेगा और रस में से मास मजजा रखते वीरे मल मूत्र मेद और आपकी अस्तियां इनका विकास होगा तो कभी भी कुछ न खाएं ये पद्धिती भारत की नहीं है ये यूरोप की है यूरोप में डॉक्टर्स हैं वो हमेशा कहते हैं कि छोड़ा थोड़ा खाते रहो कभी भी खाते रहो हमारे ये नहीं है तो आपको दोनों का अंतर समझाना चाहता हूँ बागबट जी कहते हैं कि खाना खाने का समय निर्धारित करें और समय निर्धारित होगा उससे जब आपके पेट में अगनी की प्रभलता हो जठर अगनी की प्रभलता हो बागबट जी ने इस पर बहुत रिसर्च किया और वो कहते हैं कि देड़ दो साल के रिसर्च के बाद उनको पता चला कि जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो वो कहते हैं कि जब सूरिका उद्य होता है तो सूरिके उद्य होने से लगभग धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो बागबटी जी कहते हैं कि इस समय सबसे ज़्यादा भोजन करें, वो तो एक जगए यहां तक कह देते हैं, कि आप अगर संभव हो, तो साड़े नौ बजे के अंदर ही लंच करें, माने ब्रेकफास्ट गायव, वो यह कहते हैं कि सुबह साड़े नौ बजे तक अगर आप के शरीर के लिए उपयोगी होगा, बागबटी जी ने एक और रिसर्च किया था, कि शरीर के जो अलग-अलग अंग हैं, जैसे हिर्दय है, और जैसे जठर है, जैसे किड़नी है, जैसे लीवर है, इनके काम करने का अलग-अलग समय है, जठर अगनी के काम करने का सबसे गंटे पहले ब्रह्मोर्त आप समझने चार साड़े चार तो दो सवा दो बजे डेड़ बजे से लेकर चार बजे के बीच में हर्ट सबसे ज़्यादा सक्रिय होता है और सबसे ज़्यादा हर्ट अटेक उसी समय में आते हैं किसी भी डॉक्टर से पूछ के देख लिए बगवान ने तै किया है तो आपका जठर अगनी है ये सबसे अच्छा साथ से साड़े नौ तो आप भरपेट खाना खाईए हैवियर से हैवियर होना चाहिए बारी से बारी जितना खाते हैं ज़्यादा भी खा लिजे कोई फरक नी पड़ सुबह के नाश्टे में भिखाते हैं तो दुपहर को चार ले लीजे और शाम को दो ले लीजें तो बागवत्त जी कहते हैं कि सब कुछ सबेरे खाऊ आपको जो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में मैं आपको एक वाकिय में कहता हूँ जो छी सबसे ज्यादा पसंद है वो सुबह खाओ, आपकी जीव स्वाद के लिए मचल रही है, रजगुल्ला पसंद है तो सुबह खाओ, रबड़ी खानी है तो सुबह खाओ, जलेवी खानी है तो सुबह खाओ, इमरती खानी है तो सुबह खाओ, अगर आपको आलू का पराठा खाना है, या गोवी का संतुष्टी से ज्यादा बढ़ी है मन हमारा जो है न ये खास तरह की वस्तुओं से या हार्मोन से या एंजाइम से संचानित है मन को आज की भाशा में डॉक्टर्स लोग जो गिनते हैं न हाला कि वो है नहीं लेकिन उन्होंने जो कहा है वो पीनियल ग्लेंड के बारे में है ये जो पीनियल ग्लेंड है न इसमें से बहुत सारा रस निकलता है जिनको हम हार्मोन कह सकते हैं कुछ एंजाइम से ये संतुष्टी के लिए सबसे आवश्यक ग्लेंड है पीनियल ग्लेंड तो भोजन अगर आपको तरप्त करता है भोजन में एक तो पेट भरना है और एक तरप्त होना तरप्त करेगा तो पीनियल ग्लेंड आपकी सबसे ज़्यादा सक्रिय है तो जो भी रस और एंजाइम चाहिए शरीर को नियमित रूप से समान अंतर पे निकलते रहते हैं और जो भोजन से तरप्ती नहीं है तो गड़वड होती है पीनियल ग्लेंड और पीन मानसिक लेश होगा और रोग होंगे मानसिक रोग बहुत खराब है आप सीजोफरेनिया के शिकार हो सकते हैं डिपरेशन के शिकार हो सकते हैं आपको कई ऐसी गंबीर बीमारीयां हो सकती है बागबटे जी कहते हैं कि आप भोजन करते हुए अगर संतुष्ट नहीं है तो 27 ताइस तरह की बीमारियों से ग्रसित हो सकते हैं अब मैंने ये बागबटे जी के सूत्र को चारों तरफ देखना शुरू किया तो मुझे पता चला कि मनुष्य को छोड़कर जीव जगत का हर प्राणी इस सूत्र का पालन कर रहा है क्योंकि मनुष्य को मैं मूर्ख मानता है ह हला कि मनुष्य अपने को होशयार समझता है लेकिन मनुष्य से ज़्यादा होशयार ये जीव जगत के प्राणी है आप चुड़िया को देखो चुड़िया कितने भी तरह की चुड़िया सबेरे सूरज उगते ही उसका खाना शुरू हो जाता है खूब जम के खाती है तो ये सारे जानवर, सारे जीव जन्तु आप साप को देखो, बिच्छु को देखो, कीडी को देखो, चीटी को देखो, चींटे को देखो, सब जानवर, सब जीव जन्तु जो हमारी आँखों से दिखते हैं, जो नहीं भी दिखते हैं, ये सब का भोजन करने का समय सबेरे सू करते हैं इसलिए यह हमसे जादा स्वस्त रहते हैं और पेट भर गया उसके चार गहंटे के बाद ही पानी पीती है दुपहर कोई पानी पीती है मैंने आपको कई बार यह कहा है आप उसको हस देते हैं किसी भी चुलिया को डाइबिटीज नहीं होता कि किसी भी बंदर को बंदर का इलीवर आपकी किड्नी, बंदर की किड्नी सब कुछ समाने मां का गरभाश है, बंदरिया का करभाश है सब समाने मेरे एक बहुत अच्छे मित्र हैं डौक्टर रबींदरनात् पिरनाथ शानबाग, करनाटक में एक उडुपी नाम की जगए हैं, वहां रहते हैं, बहुत बड़े प्रोफेसर हैं, मेडिकल कॉलेज में काम करते हैं, उन्होंने एक बड़ा गहरा रिसर्च किया, उन्होंने कहा कि मैंने जिंदजी भर्माने 15-16 साल उन्होंने एक अफल रहा, बंदर को कुछ नहीं हो सकता, वो कहते हैं कि मैंने बहुत कोशिश किया, कि उसके बलड का कॉलेस्टरॉल बढ़ा दू, बढ़ता ही नहीं, तब उन्होंने एक दिन रहस्य की बात बताई, वो आपको भी मैं बता देता हूं, कि बंदर का जो बलड है ना, उसक यार ये सब एक ही चक्कर है कि बंदर सभेरे ही सभेरे भर पेट खाता है, जो आदमी नहीं खा पाता है, तो वो प्रफेसर रवीद रनाशानवाग ने कुछ अपने मरीजों को कहा कि देखो बंदर की तरह से खाओ, माने सुबह सुबह भर पेट खाओ, कि जब से उन्होंन कुछ गैस बनना बंद हो गई, पेट में जलन होना बंद हो गई, नीद अच्छी आने लगी वगरा वगरा, तो समय मैंने आपको बता दिया, सूरज होगा और ढाई गंटे तक, माने साड़े नौ बजे तक, जादा से जादा दस बजे तक आपका भोजन हो जाना चाहिए, और ये भोजन तभी होगा जब आप नाश्टा बंद करेंगे, ये नाश्टा हिंदुस्तानी चीज नहीं है, ये अंग्रेजों की है, और आप जानते हैं हमारे या चक्कर क्या चल गया, नाश्टा थोड़ा कम करेंगे, लंच थोड़ा जादा करेंगे, डिनर उससे भी ज कम है, कारण पता है, वो लोग नाश्टा हलका ही करें, तो उनके लिए अच्छा है, कारण उसका एक ही है, कि अंग्रेजों के देश में सूरे नहीं निकलता, साल में आठ-ाठ महिने तक सूरज के दर्शन नहीं होते, और ये जो जठर अगनी है ना, ये सूरज के साथ सीध संबंदित है, जैसे जैसे सूरे तीवर होगा, अगनी तीवर होगी, जैसे जैसे सूरे कम होगा, अगनी भी कम होगी, तो वो नाश्टा हैवी नहीं कर सकते, करेंगे तो उनको तकलीफ हो जाए, इसलिए मैंने सबसे पहले दिन जो सूत्र बोला था, अपनी आबो हवा, अ विश्चित रूप से निकलता है, अगले दिन भी निकलेगा, करोणों साल से निकल रहा है, अगले करोणों साल तक निकलेगा, इसलिए भारत में every morning is good morning, यूरोप वाले तरस्ते हैं good morning के लिए, अच्छी सुबह होती नहीं वहाँ, इसलिए हर एक आदमी दूसरे को wish करता है, May I wish you to have a good morning, इसलिए वो good morning वाले लोग हैं, तो हम good morning में क्यों फसे हुए हैं, तो good morning से निकलिए, नमस्ते में आईए, नमशकार में आईए, वड़कम में आईए, ये good morning आपके लिए काम की चीज़ नहीं है, और ये good morning जुड़ी हुई है आपके पेट से, फिर आप इसमें तरक और कुतरक मत करिये, जी हमको दुकान जाना है, हमको आफिस जाना है, हमको दुनियादारी समालनी है, किस के लिए, इसी पेट के लिए ना, ये दुनियादारी कर किस के लिए हैं, आप इसी पेट के लिए ना, तो पेट तो दुरुस्त होने के लिए बागवट जी कहन हैं कि भै इसको समाल लो तो दुनियादारी समर्फी करेंगे क्या मालीजे पीट ठीक नहीं है स्वास्त ठीक नहीं है आपने दस हजार करोड कमा लिया क्या करेंगे डॉक्तर को ये ना तो दॉक्तर को देने से safणा किसी ऑशाला वाले को दे दीजे, पेट दुरुस्त कर लीजे, तो पेट आपका है, तो दुनिया आपकी है, माने आप बाहर निकलें घर के, तो छक कर खाना खाके निकलें, भोजन करके ही निकलें, जठर अगनी सुबह सुबह बहुत तीवर होगी, और शाम को जब सूर्यस्त होने जा रहा है, तब भी तीवर होगी, बहुत तीवर होगी, तो कहते हैं, शाम का खाना सूरज के रहते रहते खालो, सूरज डूबा, तो अगनी भी डूबी, तो वैसे तो जहन दर्शन में का है, रात्री भोजन निशेद है, भागवटी जी भी यही कहते है, तरीका अलग है बस आप अहिंसा के लिए कहते हैं, वो स्वास्ते के लिए कहते हैं वो यह कहते हैं शाम का खाना तो सूरज डूबने के बाद दुनिया में कोई नहीं खाता गाय को खिला के देख लो बैंस भी नहीं खाती बकरी भी नहीं खाएगी बकरा गदे को खिला के देख लो खाता नहीं हाँ बिलकुल नहीं खाता आप खाते हैं तो आप अपने को कंप पहले तो बागवट्टी जी ने उसका कैलकुलेशन दिया, 40 मिनट पहले, 6 बज़े डूब रहा है तो 5 बज़ के 20 मिनट तक, फिर कहेंगे जी रात को क्या, तो रात के लिए बागवट्टी जी कहते हैं कि एक ही चीज है, जिसमें सबसे अच्छा उन्होंने दूद कहा है, हम डबा मंगा लीजे, दुकान में डबा आ सकता है, हाँ, डबा आने में कोई तकलीफ नहीं है, दुकान में आप 6 बज़े बैठें, डबा आपका आ सकता है, और मैं आपको हाद जोड़ कर कह रहा हूँ, आप में से कोई भी डाइबिटिक पेशन्ट है, कोई भी अस्थमेट चेक कर लीजे और इस सूत्र को शुरू कर दीजे, तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे, पहले से कम होगा, VLDL, LDL आज चेक कर लीजे, तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे, बहुत तेजी से घटेगा, HDL आज चेक करा लीजे, तीन महीने बाद चेक करा लीजे, बहुत में आसकरेगा